नमस्कार MP news आज में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आशी तिवारी। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहिए हमारी न्यूज।
उत्तर प्रदेश के फतेहपुर की पावन वीर बलिदानी दोआबा अमर सूरमाओं की धरती ब्लॉक देवमई थाना औंध के अंतर्गत ग्राम खरौली से देशभक्त शिवसेवक शिवकरण सिंह, जिनका जन्म 3 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी में भारतवर्ष की पवित्र गंगा यमुना के मध्य भूभाग में सहायक पांडु नदी के तट गांव खरौली में जन्म हुआ। जन्म के तीन वर्ष की आयु से खागा तहसील अंतर्गत चकबा बुल्लापुर नाना अमर सिंह नानी कमला देवी मामा राजकुमार के द्वारा पालन पोषण हुआ और शिक्षा त्रिलोचनपुर राजाराम इंटर कॉलेज हरदोई में की देशभक्त शिवकरण को बचपन से आर्मी की ड्रेस गीत संगीत राष्ट्रभक्ति कार्यक्रमों से अत्यधिक लगाव रहा है। वर्षा ऋतु में उपजे पेड़ पौधे लगाने की बाल्यकाल से ही शौक था। देशभक्त शिवकरण की नानी से जानकारी मिली कि रास्ते कुएं के ढेर या कोई जगह देवी देवताओं की कागज में बनी तस्वीर मिलती, उसे साफ कर सुरक्षित किताब के पन्नों में रख लेते। सुबह चार बजे ही उठकर स्नान पूजन के बाद विद्यालय जाते थे। नवीं कक्षा पास कर देशभक्त शिवकरण को विद्यालय में मातृभूमि भारत माता की आज़ादी के वीर बलिदानी अमर शहीद चंद्रशेखर आज़ाद जी का अभिनय करने को राष्ट्रीय पर्व पर दिया गया, जो बहुत ही सुंदर ढंग से पाठ अदा किया, जो प्रशंसनीय रहा। तभी प्रयागराज मंडल कमिश्नर साहब ने सुना तो विद्यालय के प्रिंसिपल राम प्रताप सिंह को आज़ाद जी की जयंती में देशभक्त शिवकरण को अल्फ्रेड पार्क में नाटक का बुलावा भेजा, जहां बेहतरीन चंद्रशेखर आज़ाद जी का किरदार देख शिवकरण को गीता दैनंदिनी डायरी पेन होंठ घड़ी पुष्पमालाओं से सम्मानित किया। जिसके बाद शिवकरण ने शिक्षा पाई छोड़कर नवयुवाओं में नशे से दूर रह राष्ट्रहित में सहयोग देने की अपील करने लगे। देशभक्ति का जुनून कुछ इस कदर दिलो दिमाग में चढ़ा कि देशभक्त शिवकरण अपने शिक्षा साथ के दोस्त गुरुजनों माता पिता से आज्ञा लेकर अकेले नंगे पांव सात अक्टूबर 2009 को पैदल भारत भ्रमण राष्ट्र जागरण का उद्देश्य लेकर तीन साल छह महीने में जम्मू कश्मीर कटरा श्री माता वैष्णो देवी भवन के पीछे पर्वतों के जिला रियासी भामाग अंतर्गत गाँव शुकाल घाटी देवीगढ़ में शिव करुणेश्वर महादेव शिव शक्ति गुफा अंजनी गंगा तट एक विशाल पत्थर की गुफा में रहकर सात महीने तक कुछ जंगली पत्तियां खाकर एक अपने सामने मां दुर्गा की मूर्ति जो 25 किलो की प्रतिमा रखकर कठोर साधना में निरंतर रहकर आध्यात्म को मजबूत किया और यह मन में धारण कर कि एक न एक दिन कर्म का परिणाम जरूर मिलेगा है। और भगवान में घनिष्ठता का प्रेम बढ़ा। दिव्य दर्शन हुए, जिसमें देशभक्त शिवसेवक शिवकरण ने अपनी जुबान काटकर इष्ट के चरणों में चढ़ा दिया। इस बारे में जब हमने देशभक्त शिवकरण से जानने की कोशिश किया तो हाथ जोड़कर महामानव ने हमसे प्रार्थना किया और कहा कि वैष्णो माँ ने मुझे जो दिया है वह बताने के काबिल नहीं है, चाहकर भी बताना जो चाहूं आंसू आंखों में थमते नहीं है। आपको बता दें कि देशभक्त शिवकरण शिवशक्ति कृपा से कवीश्वर गायक भी हैं। जितनी भी रचनाएं हैं समाज में सदमार्गदर्शन की प्रेरणाओं से ओतप्रोत हैं। स्वयं अपनी जीभ काटकर चढ़ाई हुई जुबान से आज मां की कृपा से मधुर गान करते हैं।
11 अप्रैल 2017 शुकालघाटी गुफा से मूर्ति अपने सर पर रख माँ भगवती आदि शक्ति जगत जननी की 25 किलो की प्रतिमा सर पर लेकर 9 अप्रैल 2018 को फतेहपुर जन्मभूमि पहुँचे कुल बुजुर्गों द्वारा पूजित आस्था के केंद्र श्री नकटा रौली सिद्ध शक्तिपीठ दरबार पांडु नदी तट पर हर्षोल्लास गाजे बाजे के साथ स्थापना किया। और अब खरौली से 25 मार्च 2022 को दूसरी बार अकेले राष्ट्र का कीर्तिमान तिरंगा सर्वशक्तिमान महाशक्ति ध्वजा लेकर 30 नवंबर 2022 कश्मीर नीलम घाटी चाइना बॉर्डर श्री चंडी मचेल माता में तिरंगा फहराया और पुनः नया ध्वज लेकर कश्मीर से रामेश्वरम कन्याकुमारी के लिए पैदल यात्रा शुरू कर दिया। रास्ते में जो भी जिला तहसील मुख्यालय आता है, मंदिर, गौशाला, वीरभूमि स्थलों पर स्वतंत्रता सेनानियों के नाम समाज में बरकरार रहे, उनकी याद में श्रद्धांजलि अर्पित रूप नीम, पीपल, बरगद, आम, आंवला, चंदन, तुलसी, बेलपत्र जैसे जीवन उपयोगी पूजनीय वृक्षारोपण कर सरहद पर तैनात जलथल वायु सेनाओं की सुरक्षा हेतु लोगों को जोड़कर सामूहिक रखने का प्रयास है। अभी 24 सितंबर को श्रीराम जन्मभूमि अयोध्या में प्रेस कोर काउंसिल संगठन द्वारा भव्य पत्रकार सम्मेलन एवं सम्मान समारोह आयोजित कर 11 पेड़ गाए गए। आइए सुने क्या कहा देशभक्त शिवसेवक वैष्णोदास शिवकरण ने। आप देख रहे हैं MP news cast Uttar Pradesh प्रभारी संजय पटेल की कवरेज फतेहपुर से।
और यहाँ प्रेस कोर काउंसिल द्वारा सम्मानित किया गया और यहाँ वृक्षारोपण किया।
जी।
आप कैसा महसूस कर रहे हैं?
बहुत ही प्रसन्नचित हृदय आत्मा से प्रसन्नता है। आर्यावर्त की पावन भारत भूमि को प्रणाम, बारंबार नमस्कार, जय हिंद, जय भारत माता की। ये श्री राम जन्मभूमि पावन नगरी की जन्म भूमि मम पुरी सुहावंगी, उत्तर गिस्त सरजू वह पावंगी। इस घगा घाम पर स्वतंत्रता सेनानियों के श्रद्धांजलि अर्पण रूप में ग्यारह वृक्षारोपण हुआ, जो उनके नाम को जब तक वृक्ष रहेंगे तब तक उनका नाम चलता रहेगा। और भारतीय जल थल वायु सेनाओं के लिए दैवी सुरक्षा शक्ति की कामना की गई। प्रेस को काउंसिल द्वारा जो भी सम्मान मिला, उस सम्मान के पास मेरे पास शब्द नहीं है कि इन शब्दों से बयां करूँ। जो भी है कार्य को देखते हुए अब ये आपके 25 मार्च 2022 से जनपद फतेहपुर से चले, 30 नवंबर 2022 नीलम घाटी मचेलमा से वापस चाइना बॉर्डर से होते हुए यहाँ अयोध्या की पावन भूमि पर हैं। यहाँ से नीलम घाटी का जो सफ़र होते हुए रामेश्वरम कन्याकुमारी।